हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त प्राची आपके साथ। साल 2022 बस खत्म होने की कगार पे है और हम जल्दी 2023 का welcome करने वाले हैं। ये साल कई मायनों में कई सारे सेलिब्रिटीज के लिए काफ़ी खास रहा। कोई शादी के बंधन में बन गया है तो कोई पेरेंट्स बन गया है। तो इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं उन सेलिब्रिटीज के बारे में जिन्होंने 2022 में अपने बेबी का welcome किया है। तो आइए जानते हैं इन सेलेब्स के बारे में। इस लिस्ट में नंबर एक पर है Bipasha Basu और karan singh grower. बॉलीवुड की बॉन्ग ब्यूटी Bipasha Basu और टेलीविजन के हैंडसम हंक karan singh grower के घर भी इस साल नन्हे मेहमान ने दस्तक दी है। 12 नवंबर को बिपाशा ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया है और कपल ने अपनी बेटी का नाम देवी बसु सिंह ग्रोवर रखा है। शादी के छह साल बाद इस कपल के घर खुशियां आई हैं। लिस्ट में नंबर दो पर है Alia Bhatt और ranbir kapoor. बॉलीवुड की यह फेमस जोड़ी Alia Bhatt और ranbir kapoor के घर भी इसी साल खुशियों से भर गया। 14 अप्रैल 2022 को शादी करने के बाद 6 नवंबर 2022 को आलिया ने अपनी बेटी को जन्म दिया। आलिया और रणवीर ने अपनी बेटी का नाम राहा कपूर रखा है। लिस्ट में अगला नाम है sonam kapoor और anand ahuja का। वर्सेटाइल एक्ट्रेस sonam kapoor और बिजनेसमैन anand ahuja के घर भी इस साल खुशियों ने दस्तक दी है। सोनम ने 20 अगस्त 2022 को बेटे को जन्म दिया और अपने बेटे का नाम उन्होंने वायु कपूर आहूजा रखा है। लिस्ट में अगला नाम है Priyanka Chopra और nick jonas का। बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड तक अपनी पहचान बना चुकी देसी गर्ल प्रियंका ने 22 जनवरी को एक पोस्ट शेयर की थी और बताया था कि वो और निक सरोगेसी के जरिए एक बेटी के पेरेंट्स बन गए हैं। कपल ने अपनी बेटी का नाम मालती मैरी चोपड़ा जोनस रखा है। लिस्ट में अगला नाम है नयनतारा और vignesh का। बॉलीवुड और टॉलीवुड में अपनी पहचान बनाने वाली एक्ट्रेस नयनतारा के घर 9 अक्टूबर को जुड़वा बेटों का जन्म हुआ है। कपल ने इसी साल 9 जून को शादी की थी और महज शादी के चार महीने बाद इस कपल ने सरोगेसी के जरिए बच्चों का स्वागत किया। नयनतारा और vignesh ने अपने बेटे का नाम यूईर और उलगम रखा है। लिस्ट में अगला नाम है आदित्य नारायण और श्वेता अग्रवाल का। बॉलीवुड के मशहूर सिंगर आदित्य नारायण के घर भी इस साल किलकारियां गूंजी है। आदित्य नारायण और श्वेता अग्रवाल ने 10 सालों की डेटिंग के बाद पिछले साल शादी की थी और कपल ने इस साल 24 फरवरी 2022 को बेटी का स्वागत किया। आदित्य और श्वेता ने अपनी बेटी का नाम त्विशा नारायण झा रखा है। लिस्ट में अगला नाम है मनोज तिवारी का। भोजपुरी फिल्मों के एक्टर और बीजेपी सांसद मनोज तिवारी के घर भी इस साल एक बार फिर से किलकारियां गूंजी है। सुपरस्टार मनोज तिवारी बावन साल की उम्र में दूसरी बार पिता बने हैं। उनके घर एक प्यारी सी बेटी का जन्म हुआ है। लिस्ट में अगला नाम है भारती सिंह और हर्ष लिम्बाचिया का। कॉमेडी क्वीन भारती सिंह और उनके पति हर्ष लिम्बाचिया के घर भी इस साल एक बेटे का जन्म हुआ है। भारती ने 3 अप्रैल 2022 को बेटे को जन्म दिया। भारती ने अपने बच्चे के जन्म के लिए अपना काफी वजन भी घटाया था और कपल ने अपने बेटे का नाम लक्ष्य और पेट नेम गोला रखा है।
लिस्ट में अगला नाम है सिंगर चिन्मयी का। बॉलीवुड फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस का गाना तितली और फटा पोस्टर निकला हीरो का गाना मैं रंग शरबतों का गाने वाली सिंगर चिन्मयी श्रीपता भी मां बन गई है। उन्होंने इसी साल दो जुड़वा बच्चों को जन्म दिया है। लिस्ट में अगला नाम है अली अब्बास जफर का। टाइगर जिंदा है, सुल्तान और भारत जैसी सुपरहिट फिल्में डायरेक्ट कर चुके अली अब्बास जफर के घर भी इस साल खुशियों ने दस्तक दी है। अली पापा बन गए हैं और उनकी वाइफ एलेसिया ने 24 सितंबर 2022 को एक बेटी को जन्म दिया है। लिस्ट में अगला नाम है dheeraj dhoopar और vinny arora का। टेलीविजन के चॉकलेटी बॉय और कुंडली भाग्य में करण लूथरा की भूमिका से फेमस हुए एक्टर dheeraj dhoopar भी इस साल पापा बन गए हैं। धीरज की वाइफ vinny arora ने 10 अगस्त 2022 को एक बेटे को जन्म दिया है और कपल ने अपने बेटे का नाम जियान धूपर रखा है। इस लिस्ट में अगला नाम है देबीना बनर्जी और गुरमीत चौधरी का। टीवी की दुनिया में राम और सीता के नाम से मशहूर हुए देबीना और गुरमीत के घर भी इस साल नन्ही परियों का जन्म हुआ है। गुरमीत और देबीना ने 3 अप्रैल 2022 को अपनी पहली बच्ची को जन्म दिया था, जिसका नाम उन्होंने लियाना रखा था। और देबीना ने अपनी पहली बेटी के जन्म के 7 महीने बाद अपनी दूसरी बेटी को जन्म दिया। उनकी दूसरी बेटी का जन्म 11 नवंबर 2022 को हुआ था। इस लिस्ट में अगला नाम है करण पाहवा का। ये रिश्ता क्या कहलाता है जिसे कई फेमस सीरियल्स में काम कर चुके एक्टर करण पाहवा के घर भी नन्ही किलकारियां गूंजी है। करण की वाइफ सुप्रिया ने एक बेबी बॉय को जन्म दिया है। ये कपल शादी के 3 साल बाद इसी साल पेरेंट्स बन गए हैं। इसमें अगला नाम है अपूर्व अग्निहोत्री का। फिल्म परदेश में राजीव की भूमिका और टेलीविजन के कई सारे सीरियल्स में नजर आ चुके एक्टर अपूर्व अग्निहोत्री भी इस साल पापा बन गए हैं। आपको बता दें, अपूर्व और शिल्पा के घर शादी के 18 सालों बाद बेटी का जन्म हुआ है और कपल अपनी बेटी के आने से बेहद खुश हैं। इस लिस्ट में अगला नाम है kritika sangar का। झांसी की रानी, पुनर्विवाह और कसम तेरे प्यार की जैसे शानदार सीरियल्स में नजर आ चुकी है एक्ट्रेस kritika sangar और बॉलीवुड एक्टर निकेतन धीर के घर भी इस साल एक प्यारी सी बेटी का जन्म हुआ है। कृतिका ने 12 मई 2022 को बेटी को जन्म दिया और कपल अपनी बेटी के बर्थ से बेहद खुश हैं। इस लिस्ट में अगला नाम है डिम्पी गांगुली का। बिग बॉस 8 में नजर आ चुकी एक्ट्रेस डिम्पी गांगुली ने इस साल अपने तीसरे बच्चे को जन्म दिया है। डिम्पी के घर 27 जुलाई को उनके तीसरे बच्चे का जन्म हुआ है और उन्होंने इस बच्चे को जन्म देने के लिए वाटर बर्थ का सहारा लिया। इस लिस्ट में अगला नाम है pooja banerjee का। कसौटी जिंदगी की 2 और कुमकुम भाग्य जैसे सीरियल्स में नजर आ चुकी एक्ट्रेस pooja banerjee ने भी इस साल एक बेटी को जन्म दिया है। उन्होंने अपनी पूरी प्रेगनेंसी के दौरान शो में काम किया था और अपनी प्रेगनेंसी के आखिरी टाइम पर उन्होंने शो को अलविदा कह दिया था।
इस लिस्ट में अगला नाम है रुचा हसनबीस का। साथ निभाना साथिया की एक्ट्रेस रुचा के घर भी इस साल फिर से किलकारियां गूंजी हैं। रुचा ने 2022 में अपने दूसरे बच्चे को जन्म दिया है और उनके घर इस बार एक बेटे का जन्म हुआ है। अपनी शादी के बाद से ही रुचा स्पॉटलाइट से दूर रहती है और अपने परिवार के साथ वक्त बिता रही है। लिस्ट में अगला नाम है sangita ghosh का। टीवी सीरियल स्वर्ण घर में लीड रोल निभा रही एक्ट्रेस sangita ghosh भी इस साल एक बच्ची की मां बन गई है। उन्होंने अपनी प्रेगनेंसी सभी से छुपा कर रखी थी क्योंकि 2015 में उनका मिसकैरेज हो गया था। अपनी बेटी के सात मंथ के पूरे होने के बाद संगीता और उनके पति ने बेटी के साथ कुछ तस्वीरें पोस्ट करके इस खुशखबरी से फैंस को भी अवगत कराया। लिस्ट में अगला नाम है Mohena Kumari सिंह का। शादी के बाद से इंडस्ट्री को अलविदा कह चुकी रीवा के राजकुमारी Mohena Kumari सिंह भी इस साल मां बन गई है। उन्होंने एक बेटी को जन्म दिया है। मोहिना और सुयश ने अपने बेटे का नाम अयांश रखा है। इस लिस्ट में अगला नाम है नताशा शर्मा और आदित्य रेडीज का। टीवी के पॉपुलर शो न आना इस देश में लाडो की जोड़ी नताशा और आदित्य भी इस साल पेरेंट्स बन गए हैं। आपको बता दें, कपल ने शादी के करीब 10 साल बाद अपने घर इस नन्हे मेहमान का स्वागत किया है। लिस्ट में अगला नाम है दिशा वकानी का। सालों से तारक मेहता का उल्टा चश्मा में दयाबेन का रोल निभा रही एक्ट्रेस दिशा वकानी, जो कि अब लंबे समय से शो से दूर बनी हुई हैं, एक बार फिर से इस साल मां बन गई है। आपको बता दें, अपनी पहली प्रेगनेंसी की वजह से उन्होंने तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो से दूरियां बना ली थी और इसी बीच खबर आई कि 2022 में दिशा ने अपने दूसरे बच्चे को जन्म दिया है। दिशा पहले एक बेटी की मां थी और इस साल उन्होंने एक बेटे को जन्म दिया है। टीवी एक्टर विपुल रॉय के घर भी इस साल किलकारियां गुंजी है। उनकी वाइफ मैलिस एटिसी ने 8 सितंबर को एक बेटी को जन्म दिया है। इसमें अगला नाम है अंकित गेरा का। कई सारे सीरियल्स में अपनी पहचान बनाने वाले एक्टर अंकित गेरा के घर भी इस साल खुशियां आई हैं। अंकित की पत्नी राशि ने 13 जून 2022 को एक बेटी को जन्म दिया है। लिस्ट में अगला नंबर है kajal agarwal का। साउथ फिल्मों की सुपरहिट एक्ट्रेस kajal agarwal ने 2020 में गौतम किचलू से शादी की थी। काजल और गौतम ने इस साल 19 अप्रैल 2022 को अपने प्यारे से बेटे का स्वागत किया। कपल ने अपने बेटे का नाम नील रखा है। लिस्ट में अगला नाम है अनम मिर्जा का। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रह चुके मोहम्मद अजरुद्दीन के घर भी इस साल खुशियों ने दस्तक दी। अजरुद्दीन दादा बन गए हैं। उनकी बहू अनम मिर्जा ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया है। अनम मिर्जा सानिया मिर्जा की बहन है। अनम की शादी मोहम्मद अजरुद्दीन के बेटे अजहर से हुई है और कपल ने अपनी बेटी का नाम दुआ रखा है। टीम इंडिया के स्टार प्लेयर krunal pandya भी इस साल पापा बन गए हैं। कुणाल और उनकी वाइफ पंखुड़ी ने इस साल एक बेटे का स्वागत किया है और कपल ने अपने बेटे का नाम कबीर krunal pandya रखा है। लिस्ट में अगला नाम है शीतल तिवारी का।
ये रिश्ता क्या कहलाता है और नमक इश्क जैसे टीवी शोज में अपनी एक्टिंग का जलवा बिखेर चुकी एक्ट्रेस शीतल भी इस वक्त अपनी फैमिली लाइफ एंजॉय कर रही है। शीतल ने पिछले साल 2021 में क्रिश वारिंगे से शादी करके सभी को हैरान कर दिया था। शीतल और क्रिश ने इस साल अपने पहले बच्चे के रूप में एक बेटे का स्वागत किया। लिस्ट में अगला नंबर है vikram singh chauhan का। ये जादू है जिनका टीवी सीरियल में अमान जुनेद का किरदार निभाकर लोगों के दिलों में अपनी जगह बना चुके vikram singh chauhan भी इस साल पापा बन गए हैं। शादी के एक साल बाद उनके घर एक नन्ही परी आई है, जिसका नाम उन्होंने सिया रखा है। विक्रम ने पिछले साल 30 अप्रैल 2021 को कॉरपोरेट वकील स्नेहा शुक्ला से शादी की थी। लिस्ट में अगला नंबर है रितेश पांडे का। भोजपुरी सिनेमा के दमदार एक्टर रितेश पांडे भी इस साल पापा बन गए हैं। उनके घर एक नन्हा मुन्ना मेहमान आया है। रितेश ने पिछले साल मई 2021 में शादी की थी और इस साल वो एक बेटे के पापा बन गए हैं। इस लिस्ट में अगला नाम है इकबाल खान का। टेलीविजन के मशहूर एक्टर इकबाल खान के घर एक बार फिर से खुशियों ने दस्तक दी है। इकबाल की पत्नी स्नेहा ने इस साल 11 फरवरी को एक बेटी को जन्म दिया है। इकबाल और स्नेहा पहले से एक बेटी के पेरेंट्स भी थे। लिस्ट में अगला नंबर है mrunal jain का। उतरन फेम एक्टर mrunal jain ने इस साल 1 फरवरी 2022 को अपनी वाइफ स्वीटी जैन के साथ एक प्यारे से बेटे का स्वागत किया। शादी के करीब 8 साल बाद मृणाल और स्वीटी के घर ये खुशखबरी आई है। लिस्ट में अगला नंबर है संजना गलरानी का। कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर एक्ट्रेस संजना गलरानी ने भी इस साल अपने पहले बच्चे का स्वागत किया है। संजना और उनके पति अजीज पाशा ने अपने पहले बच्चे के रूप में एक बेबी बॉय का स्वागत किया है। लिस्ट में अगला नंबर है rohit dhawan का। बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर डेविड धवन के बेटे और वरुण धवन के भाई rohit dhawan भी इस साल दूसरी बार पापा बने हैं। रोहित के वाइफ जानवी धवन ने एक बेटे को जन्म दिया है। 2018 में रोहित और जानवी ने एक प्यारी सी बेटी नियारा का भी स्वागत किया था। इस लिस्ट में अगला नाम है युवराज सिंह का। भारतीय क्रिकेट टीम के धाकड़ खिलाड़ी युवराज सिंह भी इस साल पापा बने हैं। युवराज सिंह और उनकी वाइफ hazel kich ने इसी साल एक बेबी बॉय का स्वागत किया है और कपल ने उसका नाम ओरियन कीच सिंह रखा है। युवराज और हैजल ने 2016 में शादी की थी। इस लिस्ट में अगला नाम है गौतम नैन का। कुमकुम भाग्य फेम एक्टर गौतम नैन और उनकी इंडोनेशियन वाइफ सोफी मार्चू ने इसी साल 12 अप्रैल 2022 को अपने पहले बच्चे का स्वागत किया। कपल के घर बेटा हुआ है। लिस्ट में अगला नाम है परमीश वर्मा का। सिंगर परमीश वर्मा ने 2021 में गीत के साथ शादी की थी और 2022 में इस कपल ने एक बेटी का स्वागत किया।
लिस्ट में अगला नाम है मयंक अग्रवाल का। इंडियन क्रिकेट टीम के खिलाड़ी मयंक अग्रवाल और उनकी वाइफ आशिता सूद ने इस साल एक बेटे का स्वागत किया है। कपल ने अपने बेटे का नाम अयांश रखा है। दोनों की शादी 4 जून 2018 को हुई थी। लिस्ट में अगला नाम है मासूम मीनावाला का। फेमस फैशन ब्लॉगर मासूम मीनावाला भी इस साल मां बन गई है। मासूम और उनके पति शैलिन मेहता ने अपने बेटे का नाम जवी रखा है। लिस्ट में अगला नाम है saundarya rajnikant का। रजनीकांत की बेटी सौंदर्या भी इस साल मां बनी है। सौंदर्या ने 11 सितंबर को एक बेटे को जन्म दिया है और उसका नाम उन्होंने वीर रखा है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.